Hello friends, welcome back my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। आज हम बनाने जा रहे हैं झटपट से बनने वाली ऐसी टेस्टी मिठाई जो बच्चे और बड़े सभी को पसंद आएगी और जिसे बनाना बहुत ही आसान है और जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है फ्रेंड्स, बिना किसी झंझट के और बहुत ही कम सामग्री के साथ। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए मैं आपको एक लड्डू तोड़ के दिखा देती हूँ कितने अच्छे से बनकर तैयार हुआ है, ना कहीं से चिपका हुआ है और एकदम दानेदार। तो इसको कैसे बनाएँगे ये सब मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ अपने इस वीडियो में फ्रेंड्स। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कटोरियों में सामग्री ली है, जिसमें एक में है आटा और एक में है सूजी। तो ये नॉर्मल आटा है फ्रेंड्स जो हम घर में यूज़ करते हैं चपाती बनाने के लिए। और और यहाँ पे मैंने लिए बारीक सूजी। तो अगर आपके पास मोटी है तो आप उसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस के बारीक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा और एक कटोरी बारीक सूजी ली है। और अब मैंने फ्लेम पे रख दिया कढ़ाई और फ्लेम को मीडियम कर दिया है। और जो कटो, एक कटोरी आटा और एक कटोरी सूजी को हम कढ़ाई में डालकर इसको हम मीडियम फ्लेम पे हल्का ब्राउन होने तक भूंज लेंगे। इसको हम इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे हल्के हल्के से भूनते जाएँगे जब तक कि ये हल्का ब्राउन कलर का ना हो जाए, यानी कि सूजी और आटा हमारा हल्का ब्राउन कलर का होना चाहिए फ्रेंड्स, ताकि ये कच्चा ना रहे और अच्छे से रोस्टेड हो जाए। तो इस तरीके से मैं इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से चलाती जाऊँगी जब तक कि ये ब्राउन ना हो जाए। और इसको धीरे धीरे हम इसी तरीके से चलाएँगे और ये कढ़ाई में लगे भी ना। और देखिए इस तरीके से ये थोड़ा थोड़ा ब्राउन होना शुरू हो चुका है। तो आटा और सूजी को ब्राउन करने के बाद इसको हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे और इसको मैंने यहाँ पे प्लेट में डाल के रख दिया ताकि ये ठंडा हो जाए अच्छे से। और इसके बाद मैंने यहाँ पे फ्लेम पे कढ़ाई रख दिया और उसमें मैंने एक कटोरी ही चीनी डाली है, क्योंकि एक कटोरी हमारे पास गेहूँ का आटा था और एक कटोरी सूजी, तो एक ही कटोरी हमें चीनी चाहिए। और इसको हम मेल्ट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रख करेंगे इसको हम। इसी तरीके से हम इसको मीडियम फ्लेम पे चलाते जाएँगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो इस तरीके से हम इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मेल्ट करेंगे चीनी को। तो फ्रेंड्स, क्योंकि एक कटोरी हमारे पास सूजी थी और एक कटोरी आटा, तो चीनी हमने इसीलिए एक कटोरी ली है। अगर आप मीठा कम खाते हैं, कम खाना पसंद करते हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग चीनी ले सकते हैं। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग चीनी ले सकते हैं। तो मैंने एक कटोरी चीनी ली थी, ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा ज़्यादा। तो इस तरीके से देखिए चीनी जो है अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुकी है और इसको हम अच्छे से हिलाते जाएँगे चम्मच से ताकि ये कढ़ाई में चिपके ना।
और देखिए चीनी जब हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो हम इसको खूब अच्छे से तो इसको हम फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि इसमें अब हम ऐड करेंगे एक कप दूध। तो यहाँ पे मैं एक कप दूध ऐड करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे एक बड़ा कप मैंने दूध का लिया है, वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और फ्लेम को मैंने इसलिए बंद कर दिया फ्रेंड्स क्योंकि एकदम से हम चीनी गरम चीनी के अंदर दूध को ऐड करेंगे तो दूध हमारा उफनने लगता है और वो बाहर आ सकता है, इसलिए फ्लेम को बंद करके ही हम इसमें चीनी में दूध ऐड करेंगे और इसको धीरे धीरे मिक्स करते जाएँगे ताकि जो चीनी है और दूध में अच्छे से घुल जाए। और अब हम फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसको धीरे धीरे से चलाते जाएँगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए, दूध के अंदर मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, जब भी हम दूध को मेल्ट की हुई चीनी में ऐड करेंगे तो फ्लेम को बंद कर देंगे थोड़ी देर के लिए। और देखिए यहाँ पे जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो गई है, थोड़ी थोड़ी मेल्ट होने लगी है और ये थोड़ी सी रह गई है, इसको भी हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें चाशनी बनाने का जो झंझट है वो नहीं करना पड़ता और बहुत ही ईजिली से ये मिक्स हो जाती है। देखिए यहाँ पे ये मिक्स हो चुकी है पूरी तरीके से। तो यहाँ पे अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे जो हमने सूजी और आटे को हल्का ब्राउन किया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से करने से फ्रेंड्स हमारा जो चाशनी बनाने का झंझट होता है वो ख़त्म हो जाता है और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है ये वाली मिठाई फ्रेंड्स। और एकदम बिल्कुल जैसे आप बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी, एकदम ड्राई सी मिठाई बनकर तैयार होगी अंदर से और एक एक दाना बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है दूध और जो हमने आटा और सूजी इसमें डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसी तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की सहायता से और फ्लेम को हमेशा मीडियम ही रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा जो मटेरियल है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और ऊपर से डाल देंगे एक चम्मच घी। हमें सिर्फ इसके अंदर एक ही चम्मच घी ऐड करना है फ्रेंड्स, ज़्यादा घी ऐड नहीं करना। और इसको भी हम इसी में ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो घी भी हमारा अच्छे से इसमें मिक्स हो चुका है फ्रेंड्स और मटेरियल भी हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो आप चाहें तो इसको एक प्लेट में जमा भी सकते हैं, बर्फ़ी के शेप में भी काट सकते हैं, लेकिन मैं बनाऊंगी इसके लड्डू। तो इसके लिए इसको मैं अच्छे से मिक्स करके खूब अच्छे से ठंडा होने दूंगी ताकि जब हम मैं इसके लड्डू बनाऊं तो ये गर्म ना रहे। तो यहाँ पे मटेरियल हमारा बनकर तैयार हो चुका है फ्रेंड्स और फ्लेम को बंद कर चुकी हूँ मैं। तो यहाँ पे इसको अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट ली है, तो इसमें हम थोड़ा सा घी लगा देंगे ताकि जो हम इसके अंदर मटेरियल डालेंगे वो इस चिपके ना प्लेट के अंदर।
तो इस तरीके से मैंने सारे में घी फैला दिया है। तो अब जो मटेरियल था वो मैं इस प्लेट के अंदर डाल दूँगी अच्छे से और इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए। और यहाँ पे सारा जो मैंने मटेरियल निकाल के इसके अंदर प्लेट में रख लिया है। और इसको अब ये थोड़ा थोड़ा ठंडा हो चुका है तो अब हम इसके बनाएँगे लड्डू। तो देखिए इस तरीके से मैं हाथ में, और देखिए बिना किसी घी के, बिना किसी पानी के, और अपने आप ये कितनी आसानी से बनते जा रहे हैं लड्डू। और देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं फ्रेंड्स, एक चम्मच घी की सहायता से, और हमने इसमें ज़्यादा घी भी ऐड नहीं किया, ना चाशनी बनाई है, और बिल्कुल सिंपल ढंग से बनाए हैं मैंने ये वाले लड्डू। ना इसमें मैंने कोई ज़्यादा मेवा ऐड की है, ना मैंने मेवा को ज़्यादा रोस्टेड किया है, और बहुत ही आसानी से मैंने ये तैयार करे हैं। और यहाँ पे मैं गोल गोल शेप में इनके इसी तरीके से लड्डू बनाकर तैयार करती जाऊँगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इस तरीके से मैंने सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। और इसमें बहुत ही मैं कम गार्निशिंग करूँगी, ज़्यादा गार्निशिंग करना पसंद नहीं करती मैं। तो यहाँ पे सिर्फ मैं किशमिश थोड़ी सी लगा देती हूँ सारे लड्डुओं के ऊपर। और आप चाहें तो इसके अंदर और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो मैंने यहाँ पे सारों में किशमिश लगा दी है लड्डुओं के ऊपर। ऊपर से मैं डाल दूँगी थोड़ा सा, यहाँ पे मैंने कद्दूकस किया हुआ नारियल था तो मैं इसके ऊपर वो भी ऐड कर देती हूँ। देखिए इस तरीके से, क्योंकि मैंने बहुत ही सिंपल वाले लड्डू बनाए हैं फ्रेंड्स, इसीलिए इसमें मैंने ज़्यादा मेवा वगैरह ऐड नहीं किया है। आप चाहें तो डाल सकते हैं। और यहाँ पे हमारे बनकर जल्द तैयार हो गए फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी से बनने वाले आटे और सूजी के लड्डू, वो भी एक चम्मच घी की सहायता से, जिसे बनाना आप देख रहे हैं फ्रेंड्स कितना आसान है और जल्दी से बन जाते हैं और मुंह में जाते ही घुल जाते हैं फ्रेंड्स, और सभी को बहुत पसंद आते हैं। जब भी घर में मेहमान आए या कभी कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप फटाफट से ये, ये आटे और सूजी के लड्डू बना सकते हैं, वो भी एक चम्मच घी की सहायता से। और जिसको बनाने के लिए आपको ना कोई मावा चाहिए, ना ही चाशनी चाहिए, ना ही मिल्क पाउडर, और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार होते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको पसंद आए हो ये एक चम्मच घी की सहायता से बनने वाले आटा लड्डू तो फ्रेंड्स एक लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। मिलती हूँ आपके साथ एक नई कुकिंग वीडियो के साथ। Thank you very much friends.